हेलो दोस्तों, मैं हूं आपकी दोस्त। दोस्तों, हमारे वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, अक्सर आप लोगों ने ये देखा होगा कि बच्चे के जन्म के बाद हर महिला का पेट निकल जाता है और फिर लाख कोशिश करने के बाद भी पेट ना के बराबर ही अंदर होता है। तो दोस्तों, मेरी वीडियो को पूरा देखिएगा, लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो चलिए जानते हैं कुछ उपाय जो बहुत ही प्रभावी हैं। देखिए, शुरुआती दिनों में तो सब कुछ आसान लगता है। उस समय सोचते हैं पेट पर बेल्ट बांध लेंगे तो कई तरह के ड्रिंक बनाकर पी लेंगे जो पेट को कम कर देगा। लेकिन सोचने और करने में फ़र्क हो जाता है। हर चीज़ झंझट वाली लगती है, ऊपर से बच्चे को भी संभालना पड़ता है, तो अपने लिए इतना समय ही नहीं हो पाता कि इतनी ताम झाम कर सकें। अगर कोई करके दे तो ठीक है, पर खुद से कर पाना मुश्किल होता है। उस समय लगता है कुछ आसान और सरल होता पेट को अंदर करने के लिए तो कितना अच्छा होता। तो दोस्तों, मेरी ये वीडियो आपके बहुत फ़ायदे के हैं। बिना झंझट आप अपने पेट को अंदर कर सकती हैं। देखिए, बताऊंगी तो आपको लगेगा इस नुस्खे से क्या होगा, लेकिन मैं विश्वास दिलाती हूँ, महीने दो महीने सिर्फ इस पानी का सेवन करेंगी तो जीवन भर आपको और कुछ भी कर नहीं करना होगा। अब जानते हैं पानी को पीना कैसे है और क्या करना है। शुरू में ही जब आप शिशु को जन्म देती हैं तभी से आपको गर्म पानी का सेवन करना चाहिए। अगर गर्मी का मौसम है तब आप सुबह ही पूरे दिन पीने के लिए पानी को पूरा उबाल कर रख लें और जब भी पिएं तो उसी पानी को पिएं। इस पानी को आपको फ्रिज में नहीं रखनी है और कोशिश करें कि सुबह खाली पेट गुनगुना पानी पिएं। पानी कम से कम 10 से 12 गिलास तो पूरे दिन में ज़रूर पीनी चाहिए, क्योंकि आपका दूध आपका बच्चा भी पीता है। ये तो हुई पहली बात। दूसरी बात, आप अपने बच्चे को अपना दूध पिलाएं, इससे भी पेट अंदर की ओर जाता है। जब बच्चा आपका दूध पीता है तो एक अंदर हार्मोन बनता है जो गर्भाशय के संकुचन को उत्तेजित करता है और आपको वापस आपके शेप में लाने में मदद करता है। एक काम और करें, खाना खाने के बाद 10 मिनट टहलें ज़रूर। ये नहीं खाना खाने के तुरंत बाद सोने की कोशिश ना करें। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो को पूरा अंत तक देखने के लिए।